दोस्तों आज हम करने वाले हैं सामान्य कंप्यूटर का नेक्स्ट पार्ट और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का ये सीरीज़ है हमारा चल रहा है, जिसमें कि हम कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कर रहे हैं। और अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरी स्पीड ज़्यादा है, मैं बहुत ही जल्दी जल्दी आंसर बता रहा हूँ, तो आपसे वीडियो को रोक सकते हैं और ख़ुद से आंसर करके आप कमेंट में ज़रूर बताएँ, जिससे कि मुझे एनालिसिस हो पाए कि आपकी प्रिपरेशन कैसे चल रही है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताएँ कि आप कितने क्वेश्चन करेक्ट कर पा रहे हैं। चलिए शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन है कि इस प्रकार की मेमोरी को सामान्यतः टेम्परेरी या वोलेटाइल मेमो स्टोरेज कहा जाता है। कौन सी मेमोरी? रोम को, फ्लैश मेमोरी को, वर्चुअल मेमोरी को और रैम को। किसे इनमें से जो एक टेम्परेरी मेमोरी कही जाती है, वोलेटाइल स्टोरेज कहते हैं, तो यह होती है आपके रैम। रैम को कहते हैं। रैम का फुल फॉर्म तो आप सभी को पता है, रैंडम एक्सेस मेमोरी होता है। नेक्स्ट है, स्क्रीन को होल्ड करने वाला इक्विपमेंट कौन सा होता है? स्क्रीन को होल्ड करने वाला इक्विपमेंट कौन सा होता है? Video, desktop, modem, monitor. Screen को होल्ड करने वाला इक्विपमेंट कौन सा होता है? तो आप सभी को पता है कि यहाँ पे देखिए तो आपका राइट आंसर हो जाएगा मॉनिटर। ठीक है, मॉनिटर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फॉर्म, यहाँ पे अगर हम देखें कि कौन सा फॉर्म जो कि करने के पर्सनल कंप्यूटर को एक साथ कनेक्ट किया जाता है, सर्वर फॉर्म, सुपर कंप्यूटर या नेटवर्क या इंटरप्राइज। तो इनमें से अगर हम देखें कौन सा जो पर्सनल कंप्यूटर को एक साथ कनेक्ट किया जाता है, तो नेटवर्क, नेटवर्क फॉर्म करने के पर्सनल कंप्यूटर को एक साथ कनेक्ट किया जा सकता है। तो आप सभी को पता है कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन सा जो कि स्पेसिफिक नियम और शब्द होते हैं जो एल्गोरिथम के लॉजिकल स्टेप से व्यक्त करते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, सिंटैक्स या प्रोग्रामिंग स्ट्रक्चर या लॉजिक चार्ट। कौन से होते हैं आपके इनमें से? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। कौन से होते हैं? प्रोग्रामिंग लैंग्वेज होते हैं जो एल्गोरिथम के लॉजिकल स्टेप से व्यक्त करते हैं। ठीक है, आप सभी का राइट आंसर है ऑप्शन फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डाटा को सूचना में परिवर्तित करता है, जो डाटा को सूचना में परिवर्तित करता है उसे क्या, उसे प्रोसेस करता है, कौन करता है आपके इनमें से? देखिए ऑप्शंस के अकॉर्डिंग अगर हम चलें तो एक इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस जो डेटा को सूचना में परिवर्तित कर उसे प्रोसेस करता है, तो यहाँ पे आपका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। जो डेटा को अगर हम देखें तो सूचना में परिवर्तित कर उसे प्रोसेस करता है, तो आपका देखें तो बी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी शब्द को हाईलाइट करने के लिए आप क्या करेंगे? आप कर्सर को शब्द के आगे रखते हैं या फिर, या फिर क्या करेंगे, button down, button down hold करते हुए माउस को ड्रैग करेंगे। बटन को डाउन होल्ड करते हुए आपके माउस को ड्रैग करेंगे। ठीक है, किसी शब्द को हाईलाइट करने के लिए तो आपकी ये स्टेप अगर हम देखें तो आपको लेना पड़ेगा।
ऑप्शन फर्स्ट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि टेलीफोन सिस्टम द्वारा ट्रांसमिशन करने के लिए और पुनः वापसी है तो डिजिटल कंप्यूटर सिग्नलों को एनालॉग सिग्नलों में परिवर्तित करने वाला डिवाइस कौन सा होता है? तो यहाँ पे देखिए थोड़ा सा आपके ऑप्शंस में मिस्टेक है। अगर हम देखें तो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग यहाँ पे दोनों आंसर हो जाएंगे, क्योंकि मॉनिटर आपका राइट आंसर है। ठीक है, मॉनिटर आपका राइट आंसर है, तो यहाँ पे आपके दोनों राइट आंसर हो जाएंगे। टेलीफोन सिस्टम द्वारा ट्रांसमिशन करने के लिए और पुनः वापसी है तो डिजिटल कंप्यूटर सिग्नलों को एनालॉग सिग्नलों में परिवर्तित करने वाला डिवाइस कौन सा होता है? तो मॉनिटर होता है। ठीक है, कौन सा होता है? मॉनिटर होता है। देखिए बिना केबल प्रयुक्त किए नेटवर्क को कनेक्ट करने वाले डिवाइस को क्या कहते हैं? तो बहुत ही आसान सा प्रश्न है कि जिसमें केबल, बिना केबल वाला, विदाउट केबल अगर हम देखें कि जिसे हम नेटवर्क को कनेक्ट करते हैं उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं वायरलेस। उसे हम क्या कहते हैं? उसे हम कहते हैं वायरलेस कहते हैं। ठीक है, आप सभी को पता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्प्रेडशीट में सेल को निम्न अनुसार परिभाषित किया जाता है। स्प्रेडशीट में सेल को अगर हम देखें तो किस रूप में परिभाषित किया जाता है? स्प्रेडशीट में सेल को, स्प्रेडशीट में सेल को किस रूप में परिभाषित किया जाता है? तो याद रखिएगा रो और कॉलम में। ठीक है, रो में और कॉलम का एक इंटरसेक्शन होता है, तो रो और कॉलम का इंटरसेक्शन। स्प्रेडशीट में सेल को अगर हम देखें किस रूप में परिभाषित करते हैं तो ये क्या होता है? ये रो और कॉलम का इंटरसेक्शन होता है। जैसे ये आपको मैंने बनाया तो ये जो आपका हो गया ये सेल बन गया। ठीक है, तो ये रो और कॉलम का इंटरसेक्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर संक्षेप केबी का फुल फॉर्म क्या होता है? केबी का पूरा नाम क्या होता है? बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है। केबी का पूरा नाम क्या होता है? केबी का पूरा नाम होता है किलोबाइट। केबी का पूरा नाम क्या होता है? तो याद रखिएगा आप सभी, जैसे आपसे पूछ लिया गया एमबी का पूछ लिया गया, जीबी का पूछ लिया गया, टीबी का पूछ लिया गया, पीबी का पूछ लिया गया, तो एमबी का मेगाबाइट, टीबी का टेराबाइट, जीबी का गीगाबाइट, पीबी का पेटाबाइट, इस तरह से ये आपके होते हैं। सी आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सॉफ्टवेयर का प्राथमिक प्रयोजन जो डाटा को अगर हम देखें तो किसमें परिवर्तित करता है? वेबसाइटों में, सूचना में, प्रोग्राम में, ऑब्जेक्ट में। तो सॉफ्टवेयर का जो प्राथमिक प्रयोजन होता है वो डाटा को क्या करता है? डाटा को सूचना में, सूचना में परिवर्तित करता है। किसमें परिवर्तित करता है डाटा को? डाटा को सूचना में परिवर्तित करता है। याद रखिएगा आप सभी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, डाटा को किसमें परिवर्तित करता है? सॉफ्टवेयर का जो प्राथमिक प्रयोजन होता है वो डेटा को सूचना में परिवर्तित करता है। ठीक है, आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लॉपी डिस्क में डेटा नामक रिंग्स का रिकॉर्ड किया जाता है किसमें? ट्रैक्स में, सेक्टर्स में, रेस में या आपके राउंडर्स में। देखिए फ्लॉपी डिस्क में जो डेटा को, फ्लॉपी डिस्क में डेटा को अगर हम देखें तो आपके सेक्टर्स, सेक्टर्स नामक रिंग्स का रिकॉर्ड किया जाता है। ठीक है, सेक्टर्स में अगर हम देखें तो किया जाता है।
सॉरी सेक्टर्स नहीं, आपके ट्रैक्स में किया जाता है। किसमें किया जाता है? ट्रैक्स में। जो फ्लॉपी डिस्क होते हैं, फ्लॉपी डिस्क में डेटा नामक रिंग्स पूछा गया है, तो ये टेक ट्रैक्स में रिकॉर्ड किए जाते हैं, ठीक है, ट्रैक्स में। सॉरी यहाँ पे मिस्टेक बाय मिस्टेक आपके ट्रैक्स कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर सिस्टम का वह भाग जिसे कोई छू सकता है, हाँ छू सकता है, ठीक है, टच कर सकता है। देखिए हार्डवेयर को, डेटा को, सॉफ्टवेयर को, इनपुट को किसे कर सकते हैं? हार्डवेयर। हार्डवेयर को आप क्या करते हैं? टच कर सकते हैं। क्या सॉफ्टवेयर को कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं। क्या डेटा को कर सकते हैं? नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फ्लॉपी डिस्क का उपयोग किस लिए होता है? फ्लॉपी डिस्क का उपयोग जो होता है किस लिए होता है आपके? तो फ्लॉपी डिस्क का उपयोग भी अगर हम देखें तो सूचनाओं को स्टोर करने के लिए। फ्लॉपी डिस्क का उपयोग किस लिए होता है? तो सूचना को स्टोर करने के लिए, ठीक है। स्टोरेज डिवाइस आपके हो जाएगी फ्लॉपी डिस्क। डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर है। आसान सा क्वेश्चन है आज की क्लास का। सबसे अगर हम देखें तो सीपीयू का फुल फॉर्म क्या होता है? देखिए इसमें थोड़ा सा आपको सभी ऑप्शंस में ध्यान देना है, क्योंकि जब आपके एग्जाम में अगर क्वेश्चन बनेगा तो ऐसे ऑप्शन रहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें सेम रहती हैं, सिर्फ थोड़ी सी चीज़ें आपकी मिस्टेक रहती है और आपने अगर सही से नहीं पढ़ा तो गलती हो जाती है। देखिए सीपीयू का फुल फॉर्म होता है central processing unit. Central processing unit होता है सीपीयू का फुल फॉर्म, ठीक है, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होता है सीपीयू का फुल फॉर्म। नेक्स्ट है, प्रयोक्ता को एकम्प्लिश करना चाहते हैं उसे कंप्यूटर द्वारा एग्जीक्यूट किए जाने पर इंस्ट्रक्शंस ट्रांसलेट करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इंस्ट्रक्शन ट्रांसलेट करने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? इसे कहते हैं प्रोग्रामिंग। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं प्रोग्रामिंग, ठीक है। ऑप्शन फर्स्ट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं प्रोग्रामिंग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक इनपुट डिवाइस का एक उदाहरण इनमें से कौन सा है? कीबोर्ड हो गया, मॉनिटर हो गया, प्रिंटर हो गया, सीपीयू हो गया। देखिए इनपुट डिवाइस जिसके थ्रू आप इनपुट देते हैं कौन सा है आपके? कीबोर्ड। कीबोर्ड जो है एक इनपुट डिवाइस है और सबसे प्रचलन में आपके देखें तो कीबोर्ड ही इनपुट डिवाइस है। सबसे प्रचलित डिवाइस है आपके इनपुट डिवाइस, वो कौन सी आपके? कीबोर्ड, ठीक है। आप सभी का ये आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वेबसाइट एड्रेस एक यूनिट नाम होता है जो वेब पर एक स्पेसिफिक वेब ब्राउजर को आइडेंटिफाई करता है, वेबसाइट को आइडेंटिफाई करता है, पीडीए को या लिंक को, किसे आइडेंटिफाई करता है? तो वेबसाइट को आइडेंटिफाई करता है, वेबसाइट को आइडेंटिफाई करता है, ठीक है। आप सभी का भी आंसर करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कौन से ऐसी कमांड्स होती हैं जिन्हें सेलेक्ट किया जा सकता है? पॉइंटर, मेनू, आइकॉन, बटन, जिन्हें सेलेक्ट किया जा सकता है। तो मेनू, मेनू ऐसी, मेनू में ऐसी कमांड्स होती हैं जिन्हें सिलेक्ट किया जा सकता है, ठीक है। मेनू में ऐसी कमांड्स होती हैं जिन्हें सेलेक्ट किया जा सकता है। तो आप सभी का राइट आंसर क्या है? ऑप्शन बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्रामों द्वारा किस प्रकार की फाइल क्रिएट की जाती है?
वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम द्वारा किस प्रकार की फाइल क्रिएट की जाती है? तो वर्ड प्रोसेसिंग में तो डॉक्यूमेंट होगी, ठीक है, वर्कशीट में वर्कशीट फाइल होगी, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो डी आंसर आपका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम द्वारा किस प्रकार की फाइल क्रिएट कर सकते हैं? तो आपके देखें तो डॉक्यूमेंट फाइल क्रिएट कर सकते हैं। डी आप सभी का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किसी विद्यमान डॉक्यूमेंट में परिवर्तन करने को क्या कहा जाता है? कोई भी डॉक्यूमेंट है उसमें कुछ भी चेंजेस करना है तो उसे इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? आसान सा इसे कहते हैं एडिटिंग। इसे क्या कहते हैं? इसे कहते हैं एडिटिंग। किसी डॉक्यूमेंट में परिवर्तन करने के लिए हम क्या करेंगे? एडिटिंग करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपके कंप्यूटर का एक एवरीथिंग कंपोनेंट क्या होता है आपके इनमें से? एवरीथिंग कंपोनेंट अगर हम देखें आपके कंप्यूटर का क्या होता है आपके इनमें से? देखिए एवरीथिंग कंपोनेंट या तो हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर, क्या होता है? या तो हार्डवेयर या सॉफ्टवेयर होता है। तो डी आंसर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा शब्द जिन्हें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ने अपने प्रयोग हेतु अलग से रखा है, कौन सा ऐसा शब्द होता है जिन्हें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ने अपने प्रयोग हेतु अलग से रखा है आपके? कौन सा ऐसा शब्द होता है? ऐसा शब्द अगर हम देखें तो रिजर्व्ड वर्ड्स, रिजर्व्ड वर्ड्स, देखिए आसान सा, अलग से अपने प्रोग्राम के लिए अलग से रखा है तो अलग से क्या करेंगे? कुछ भी चीज़ें रिजर्व कर लेते हैं ना, रिजर्व्ड वर्ड्स, ऐसे शब्द, कुछ भी चीज़ें रिजर्व कर लेना अपने लिए एक तरह से, उसे हम क्या कहेंगे? वो अलग से हो गया। तो यही यहाँ पे आसानी से आंसर कर सकते हैं कि रिजर्व्ड वर्ड्स जो होते हैं ऐसे शब्द हैं जिन्हें प्रोग्रामिंग लैंग्वेज ने अपने प्रयोग हेतु अलग से रखा है, ठीक है, ऑप्शन सी राइट आंसर है। नेक्स्ट है, टेप ड्राइव डेटा को एक्सेस ऑफर करता है, टाइमली या जो स्पोरेडिक या रैंडम सीक्वेंशियल। देखिए टेप ड्राइव जो होता है ये डेटा को सीक्वेंशियल एक्सेस ऑफर करता है। कैसा? सीक्वेंशियल एक्सेस ऑफर करता है। तो आप सभी का डी आंसर करेक्ट आंसर है, सीक्वेंशियल एक्सेस ऑफर करता है। देन नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका आसान सा क्वेश्चन कि रैम का फुल फॉर्म क्या होता है। कई बार आपको मैंने बताया है, आपको याद हो गया होगा। रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैम का फुल फॉर्म देखिए random access memory, random access memory RAM का फुल फॉर्म हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्री डिफाइंड, हाँ प्री डिफाइंड मीनिंग वाला कैरेक्टर्स का एक समूह कौन सा है आपके इनमें से? प्री डिफाइंड मीनिंग वाला कैरेक्टरों का एक समूह आपके इनमें से कौन सा है? तो कीबोर्ड हो जाएगा। कीबोर्ड जो है ना प्री डिफाइंड मीनिंग वाला कैरेक्टरों का एक समूह आपके इनमें से हो जाएगा। तो आप सभी का right answer option D. Next question है कि पत्र लिखने जैसे कार्य करने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर के प्रकार को क्या कहा जाता है? पत्र लिखने जैसे कार्य करने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर के प्रकार को क्या कहते हैं? इसे कहते हैं एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। पत्र लिखने जैसे कार्य करने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर के प्रकार को क्या कहते हैं? एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, B S, D O C और एच टी एम एल किसके उदाहरण हो जाएंगे? डेटाबेस के, डोमेन के, एक्सटेंशन के या आपके प्रोटोकॉल के। तो ये सभी जो है ना किसके उदाहरण हैं? ये सभी एक्सटेंशन के उदाहरण हैं। ठीक है, ये सभी किसके उदाहरण हैं? ये सभी एक्सटेंशन के उदाहरण हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा एक यूनिक नाम होता है जो आप सूचना की किसी फाइल को देते हैं? Folder, device letter, file name या फाइल नेम एक्सटेंशन। देखिए फाइल नेम जो होता है ना एक यूनिक नाम होता है जो कि आप सूचना की किसी भी फाइल को देते हैं। तो फाइल नेम आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंपाइलर हायर लेवल प्रोग्रामों को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है, जिसे आप क्या कहते हैं? जिसे आप सोर्स कोड कहते हैं, ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं, कंपाइलर कोड कहते हैं या वेटा कोड कहते हैं। देखिए कंपाइलर हायर लेवल प्रोग्रामों को मशीन लैंग्वेज में ट्रांसलेट करता है, जिसे आप क्या कहते हैं? जिसे आप कहते हैं, इनमें से अगर हम देखें तो ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। जिसे आप क्या कहते हैं? जिसे आप ऑब्जेक्ट कोड कहते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी प्रोग्राम को ठीक से निकालने के लिए क्या आवश्यक होता है? डिलीटिंग, रिमूविंग, अंडर, अंडर स्टाइलिंग या डिसेबलिंग। ठीक है, देखिए किसी प्रोग्राम को ठीक से निकालने के लिए आवश्यक है क्या? तो अगर हम देखें यहाँ पे तो आप सभी का जो राइट आंसर हो जाएगा देखिए ऑप्शंस में से ऑप्शन बी आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। सॉरी, सी आंसर आप सभी का राइट आंसर है। अच्छा हाँ, निकालने के लिए बोला गया है, सॉरी सॉरी निकालने के लिए बोला गया है तो अनस्टाइलिंग होगा। ठीक है, मुझे लगा हटाने के लिए, रिमूविंग, डिलीट एक तरह से कुछ किसी भी डाटा को एक तरह से रिमूव करने के लिए, हटाने के लिए होता है। ठीक है, अन अनस्टाइलिंग होगा, अनस्टाइलिंग। ठीक है, जो कि एक तरह से प्रोग्राम को ठीक से निकालने के लिए। ठीक है, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से बटन और मेनू होते हैं जो समानतः प्रयुक्त कमांड को क्विक एक्सेस उपलब्ध कराते हैं, कौन से होते हैं? Tool bar, menu bar, window या फाइंड। तो इनमें से मेनू, देखिए मेनू बार में जो बटन और मेनू होते हैं वो सामान्यतः प्रयुक्त कमांडो को क्विक एक्सेस उपलब्ध कराते हैं। तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। ठीक है, बी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कंप्यूटर बंद हो जाने पर जो आपके इनपुट के कनेक्ट्स लास्ट हो जाते हैं, आउटपुट या मेमोरी या स्टोरेज। तो इनपुट जो आपके कंप्यूटर बंद हो जाने पर मेमोरी के जो कंटेंट्स होते हैं वो आपके लास्ट हो जाते हैं, मेमोरी के कंटेंट। सी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा दिए गए ऑप्शंस में से। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं कि पीसी का फुल फॉर्म क्या होता है। पीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? तो आप सभी के लिए आसान सा क्वेश्चन है, पर्सनल कंप्यूटर। पीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? Personal computer. टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण या पावरफुल कंप्यूटर कौन सा है? तो टिपिकल नेटवर्क में सबसे महत्वपूर्ण या पावरफुल कंप्यूटर है आपका नेटवर्क सर्वर, नेटवर्क सर्वर होता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आपके कंप्यूटर से हार्ड कॉपी उपलब्ध कराता है कौन सा इनमें से? कंप्यूटर से हार्ड कॉपी कौन सा उपलब्ध कराता है? हार्ड कॉपी तो आपको प्रिंटर ही कराएगा ना, आपके प्रिंटर के थ्रू आप हार्ड कॉपी ले सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है किसी ऑब्जेक्ट की प्रॉपर्टीज़ में एक्सेस के लिए यूज की जाने वाली माउस टेक्निक निम्नलिखित में से कौन सी होती है? Dragging, dropping, या राइट क्लिकिंग, तो आपके राइट क्लिकिंग होती है। कौन सी होती है? राइट क्लिकिंग टेक्निक होती है। सी आंसर आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी भी कंप्यूटर सिस्टम में सबसे छोटा यूनिट जो ऐसे आठ मिलकर एक बाइट बनता है, तो ऐसे आठ मिलकर एक बाइट बनता है तो बिट, बिट हो जाएगा। ठीक है, सबसे छोटा यूनिट जिससे आठ मिलकर एक बाइट बनता है तो eight bit equal one byte. ठीक है, आसान सा क्वेश्चन था। नेक्स्ट है, नंबर पैड से आप डायरेक्शनल एरो के रूप में काम लेने के लिए किस कुंजी को दबाना पड़ता है, किस कुंजी को प्रेस करना पड़ेगा? तो नेम लॉक। कौन सी? Name lock. ऑप्शन फर्स्ट आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंस्ट्रक्शन की सीरीज जो कंप्यूटर को एक या अधिक पर्टिकुलर टास्क परफॉर्म करने के लिए कहती है, कौन सी होती है? वो होती है आपके प्रोग्राम। कौन सी होती है? तो ये होती है आपके प्रोग्राम। डी आंसर आप सभी का करेक्ट आंसर हो जाएगा। कंप्यूटर बंद हो जाने पर इसके कंटेंट्स लास्ट हो जाते हैं, तो ये तो आपने क्वेश्चन कर लिया है मेमोरी। तो ये थे हमारे आज के कंप्लीट क्वेश्चन। आपने कितने क्वेश्चन करेक्ट किए आप कमेंट करके बताइएगा, इन वीडियो को लाइक कीजिएगा और शेयर करना मत भूलिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इसी तरह से आपकी स्पीड के साथ सभी क्वेश्चंस को कर देंगे। ठीक है, थैंक यू.